Bihar के एक बुजुर्ग दंपति ने जीते जी एक दूसरे का पिंडदान कर दिया और अब ये मामला खूब वायरल हो रहा है। दोनों ने एक दूसरे का पिंडदान इसलिए नहीं किया है क्योंकि वो एक दूसरे से नाराज हैं, बल्कि उन दोनों ने एक दूसरे का पिंडदान इसलिए कर दिया क्योंकि वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। उन दोनों के अलावे एक दूसरे का कोई और नहीं है और इस कारण से उन दोनों ने एक दूसरे का पिंडदान कर दिया। उन दोनों की कहानी सुनकर आपके आंखों से आंसू आ जाएंगे। और अब इसकी पूरी कहानी क्या है, ये खबर कहाँ की है, ये दोनों बुजुर्ग दंपति कहाँ के हैं और क्यों उन्होंने जीते जी पिंडदान कर लिया एक दूसरे का, इन सभी बातों पर विस्तार से बात करेंगे और आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है। आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। Bihar के Muzaffarpur जिले के विशनपुर कल्याण गांव से एक ऐसी खबर सामने आई है जिस पर शायद आप विश्वास ही नहीं कर पाएंगे। यहाँ के रहने वाले पिचासी वर्षीय विश्वनाथ राय और उनकी पत्नी अस्सी वर्षीय नगिया देवी ने गया जाकर के खुद का पिंडदान किया। विश्वनाथ राय की आंखें खराब हो गई हैं और उनकी पत्नी नगिया देवी भी पूरी तरीके से नहीं देख सकती हैं। बुजुर्ग दंपति ने बताया कि उनकी कोई संतान नहीं है, दो बच्चे हुए लेकिन दोनों बच्चे बचपन में ही मर गए और मरने के बाद कौन इनका पिंडदान करता, इस बात से ये लोग चिंतित थे और इसलिए इन्होंने अपने जीते जी ही अपना पिंडदान कर लिया। विश्वनाथ राय मीडिया से जब ये बात कर रहे थे तो भावुक भी हो गए, आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने बताया कि मेरा भी कोई होता तो जीवन ऐसा नहीं होता, मरने के बाद मोक्ष मिलता, लेकिन अब खुद अपना श्राद्ध करना पड़ रहा है। विश्वनाथ राय ने अपनी जीवन भर की कमाई अपने श्राद्ध में लगा दी। गया में श्राद्ध करने में करीब बीस हजार रुपए लगे और वहीं गांव में भोज करने में करीब बाईस हजार रुपए विश्वनाथ राय को लगे। विश्वनाथ राय पहले हलवाई का काम करके परिवार चलाते थे, लेकिन अब शरीर ने साथ देना बंद कर दिया है तो किसी तरह अपना जीवन चला रहे हैं। वृद्धा पेंशन और सरकारी राशन के साधन के बदौलत ये दोनों अपना जीवन यापन कर रहे हैं। बुजुर्ग नगिया देवी देख नहीं सकती हैं तो विश्वनाथ राय खुद किसी तरह से खाना बनाते हैं। परिवार में उन दोनों को देखने वाला भी कोई नहीं है। टूटे हुए घर में दोनों बस गुजारा कर रहे हैं। वही पड़ोस में ही नगिया देवी के भाई राम इकबाल राय रहते हैं। पहले वो इन दोनों की देखभाल करते थे, लेकिन अब उनकी भी स्थिति ऐसी नहीं है और कि उन्हें अपने आसपास रख सके, और इस कारण से उन्होंने ये बताया कि वो सब बस किसी तरह से गुजारा कर रहे हैं। बता दें कि विश्व प्रसिद्ध pitrpaksh मेला में देश विदेश से पिंडदान करने Bihar के गया जी पहुंचते हैं लोग, लेकिन इस दंपति ने मजबूरी बस अपने जीवन काल में ही अपना पिंडदान कर दिया और अब उन दोनों की कहानी और खबरें खूब वायरल हो रही हैं और लोग इस खबर को सुनकर के चौंक जा रहे हैं और किसी को भी इस खबर पर विश्वास नहीं हो पा रहा है। विश्वनाथ राय और नगिया देवी ने दोनों का पिंडदान करने के लिए अपनी जमीन भी बेच दी और अब वो दोनों एक दूसरे का सहारा बने हुए हैं और दोनों ही अपनी समस्याओं को झेल रहे हैं। बाकी आपको ये दोनों बुजुर्ग दंपति कैसे लगे, इनकी कहानी कैसी लगी और इनका दुख आपको कैसा लगा, इनकी कहानी को सुन करके आप क्या महसूस करते हैं, अपनी राय कमेंट करके हम तक भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।